हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो गाइस आज हम करने वाले हैं क्लास टेन का चैप्टर नंबर फोर एट का एक्सरसाइज एट पॉइंट फोर का क्वेश्चन नंबर फाइव का फ़र्स्ट पार्ट। फ़र्स्ट और सेकंड पार्ट शायद हम इस वीडियो में निपटा देंगे, या सिर्फ फ़र्स्ट पार्ट चलो हम इस वीडियो में करेंगे ताकि आपको ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ आए। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये वाली वीडियो से लेके जब तक क्वेश्चन नंबर फाइव चलता है तब तक ये जितनी भी वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमेशा बोर्ड के पेपर में इन टेन पार्ट में से कोई ना कोई पार्ट, मतलब एक दो पार्ट तो पक्का बोर्ड में आते ही हैं, और वो भी फोर नंबर के अराउंड। ठीक है, तो ये दस पार्ट को आपको बिल्कुल अच्छी तरह कवर कर लेना है ताकि आपके जितने भी इस चैप्टर की वेटेज है उसमें से कुछ नंबर तो पक्के हो जाए। और अगर आपने ये पूरे चैप्टर के एग्जाम्पल प्लस सारी एक्सरसाइज को कर लिया है तो आपके जितने भी नंबर की इस चैप्टर की वेटेज है मतलब वो आपके पक्के हैं समझो। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के फर्स्ट पार्ट से। तो फर्स्ट पार्ट क्या है इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर फाइव का, कॉसेक थीटे थीटा को हमें कॉट थीटा स्क्वायर के बराबर प्रूफ करना है, मतलब हमें इसको इसके बराबर प्रूफ करना है, H L L H S को आर एच एस के बराबर। तो एल एच एस है हमारा cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर को हमें one minus cos theta one plus cos theta के बराबर प्रूफ करना है। तो बहुत ही ज़्यादा ईजी पार्ट है ये वाला। तो सबसे पहले हम टेकिंग, ठीक है, सबसे पहले taking L H S cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर, तो हमारा एल एच एस यही है। अब मैं कॉसेक थीटा को क्या लिख सकता हूँ, मैं कॉसेक थीटा को क्या वन अपॉन साइन थीटा लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। और कॉट थीटा को कॉस थीटा अपॉन में साइन थीटा लिख सकता हूँ? हाँ बिल्कुल लिख सकता हूँ। और ये क्या है, इसका होल स्क्वायर तो हमारा है ही। तो अब साइड में आप ये भी लिखते रहना कि कॉसेक थीटा जो होता है वो किसके बराबर होता है, वन माइनस साइन थीटा के। और जो कॉट थीटा होता है वो किसके बराबर होता है, कॉस थीटा अपॉन में साइन थीटा के। ये लिखोगे तभी आपको नंबर मिलेंगे, तभी मैम को भी तो पता लगेगा ना बच्चे ने लिखा कैसे है। अब इसको सॉल्व करना है तो इसका LCM one minus cos theta का होल स्क्वायर ऊपर आ जाएगा और साइन थीटा नीचे कॉमन आ जाएगा, इसका होल स्क्वायर है। ठीक है, ठीक है। अब सेकेंड स्टेप में मैं क्या करूँगा, ऊपर का तो ऐसे ही रहेगा, क्या मैं साइन थीटा को कुछ लिख सकता हूँ? सॉरी यहाँ अब देखो ये भी इसका होल स्क्वायर है। अब मैं ना ब्रैकेट खोल देता हूँ, क्या काम करता हूँ, नीचे वाले का ब्रैकेट खोल देता हूँ, नीचे वाले का ब्रैकेट खोलूंगा तो ये हो जाएगा। ठीक है, अब अब आप जल्दी मतलब गौर से देखना मैं ये स्टेप में क्या करूँगा, वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर तो ऊपर है ही, नीचे क्या मैं one minus cos square theta लिख सकता हूँ? क्या मैं ये लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। क्यों लिख सकता हूँ? क्योंकि मेरे को एक फॉर्मूला पता है कि मैं ना sine square theta plus cos square theta किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। बिल्कुल सही कहा। तो अगर मेरे को साइन की वैल्यू निकालनी है तो कॉस स्क्वायर थीटा उधर चले जाएगा तो ये बन जाएगा। अब One minus cos theta का होल स्क्वायर। नीचे एक फॉर्मूला बन रहा है, किसी को पता है क्या बन रहा है? One square minus B square. ये क्या होता है? यहाँ पे वन प्लस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा लिख देंगे, क्योंकि A square minus B square का फॉर्मूला ही क्या होता है? A plus B A minus B, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है। अब ऊपर क्या लिखा है? One minus cos theta, one minus cos theta, क्योंकि स्क्वायर का मतलब यही तो होता है ना, और नीचे तो यही लिखा है जो अभी ऊपर लिखा था। तो क्या इससे ये कट जाएगा? बिल्कुल सेम है, कट जाएगा ना। क्या ये वही चीज़ नहीं है जो हमें प्रूफ करनी थी? One minus cos theta, one plus cos theta, यहाँ पे भी तो वही लिखा है। तो ये हो चुका है हमारा L H S equals to R H S, hence proved. बहुत ही शानदार तरीके से हमारा ये क्वेश्चन पूरा हो चुका है। तो आपको इस क्वेश्चन करने में थोड़ा तो मज़ा आया होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन ही ऐसे हैं, इसको करने में मज़ा आया है, पर अभी जो आगे क्वेश्चन आने वाले हैं उनको देख के तो आप मतलब बोल दोगे भाई ये हुआ कैसे। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ईजी ढंग से मैं आपको समझा दूंगा वो क्वेश्चन करने कैसे हैं, और फुल नंबर भी मैं आपको दिलवा दूंगा। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक ले take care of your and your family, bye bye.